Yes, good evening everyone. आज जो आप लोगों का पेपर हुआ है अकाउंटेंसी का, सबसे पहले तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखो पेपर आप लोगों का कैसा गया। ठीक, अगर आप मुझसे पूछेंगे तो पेपर आया था एवरेज। ठीक है, पेपर बहुत लेंदी भी नहीं था, बहुत छोटा भी नहीं था, ओके ओके पेपर था, ठीक पेपर था। एएस की अगर हम बात करें तो ए एस टेन एक नॉर्मल बेसिक सा क्वेश्चन था, आपको लगेगा ए एस इलेवन के कंसेप्ट से बनने वाला क्वेश्चन है, पर आपको ना भी पता हो ए एस इलेवन तब भी बन जाएगा। सिंपल बेनिफिट आपको देखना था, जहां पे ज़्यादा बेनिफिट होगा उस ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करनी थी। ठीक है, अगला देखो, हाँ एक क्वेश्चन आया था ए एस ट्वेल्व से, वो भी बहुत ही आसान क्वेश्चन था। ठीक, government grant related to fix asset, simple तरीके से आपसे बन जाएगा। दो अप्रोच है ट्रीटमेंट का, एक नेट मेथड, एक ग्रॉस मेथड, आराम से आप कर सकते हैं। अगला ए एस सिक्सटीन का भी जो हमने एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन किया था ना अपने रिवीजन लेक्चर में, सेम सिमिलर टाइप का क्वेश्चन था। ठीक, तो मोटा मोटी अगर आप देखोगे चारों ए एस, साथ ही में एक ए एस का क्वेश्चन यहाँ भी आया हुआ है ए एस वन से, और हमने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कर रखा था जरा याद करना, A S ten, twelve, sixteen and three cash flow statement मैंने बोला था ए एस थ्री पता होना चाहिए, कैश फ्लो स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आएगा। क्या कैश फ्लो स्टेटमेंट से क्वेश्चन आया था? हंड्रेड परसेंट। क्या ये तीनों ए एस से क्वेश्चन आया? हंड्रेड परसेंट। साथ ही में <coughs> इसके बाद आपको क्या करना है, तो मैंने बोला था ए एस वन से क्वेश्चन आते रहता है, देख के जाना, ए एस वन से आया भी था, आप पीछे बैक वीडियो में भी देख सकते हैं, और जिन बच्चों ने वीडियो देखी थी उनको पता ही होगा कि मैंने ये टिक किया था। ठीक, इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग से क्वेश्चन आया तो ए एस थर्टीन आपको पता होना ही चाहिए, क्योंकि ये तो चैप्टर है, ये नहीं पता होगा तो यानी कि चैप्टर कैसे पढ़ोगे आप। अगला देखो इन्वेस्टमेंट अकाउंट से, देखो बहुत बार से सिर्फ शेयर शेयर का क्वेश्चन आ रहा था, इस बार बहुत बढ़िया क्वेश्चन आया था, वेरी गुड क्वेश्चन। ठीक, जिसमें दोनों का कंसेप्ट था। इससे होता क्या है ना कि पूरी चैप्टर <coughs> आपको रिवाइज है तभी जाके आप बना पाओगे, और पूरी चैप्टर का रिवीजन जरूरी है। ठीक, सिंपल क्वेश्चन था, क्वेश्चन में कुछ ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं थी, आराम से बनने जैसा था। डिपार्टमेंट का जो क्वेश्चन था उसमें डिपार्टमेंट ट्रेडिंग पीएल अकाउंट बनाना था, हमने ये चीज़ डिस्कस भी करी थी, अगर आप ध्यान से देखोगे तो डिपार्टमेंट में मैंने आपको बताया था कि आपको डिपार्टमेंट ट्रेडिंग पीएल अकाउंट बनाना आना चाहिए। इस पे दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बोला था, दो नंबर और चार नंबर प्रैक्टिस करके जाना। ठीक, साथ ही में हाँ जी इन्वेस्टमेंट अकाउंट में मैंने बोला था कि जो बॉन्ड एंड डिबेंचर के कंसेप्ट है वो जरूर देख के जाना, इंपॉर्टेंट है, वहां से पूछ सकते हैं। हालांकि मैं हमेशा डिस्क्लेमर देता हूं कि आपको शेयर को छोड़ के नहीं जाना है, कोई चीज करके जाना है इसका मतलब दूसरा छोड़ के नहीं जाना है। चलो आगे देखो, सिंगल एंट्री से क्वेश्चन आता है, एज यूजुअल आया था, कोई बात नहीं। शेड्यूल थ्री में प्रॉफिट एंड लॉस पूछा था, वैसे तो मुझे लगा नहीं था कि शेड्यूल थ्री से डेडिकेटेड क्वेश्चन पूछेगा, हालांकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट का सिर्फ एक एलिमेंट पूछा है, profit and loss account, balance sheet वगैरह नहीं पूछा था, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बस पूछा था, है ना। कैश फ्लो स्टेटमेंट अच्छा क्वेश्चन था, गुड क्वेश्चन, ठीक क्वेश्चन था, आराम से बनने जैसा क्वेश्चन था, ऐसा कुछ नहीं था।
फाइव के ए में प्री एंड पोस्ट इक्विजिशन से जो क्वेश्चन आई थी, आप कमेंट बॉक्स में लिखना आपने कितना टाइम में बनाया इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन ठीक था, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं थी। प्री एंड पोस्ट एक्विजिशन वाली भी क्वेश्चन बच्चे बनाते ही हैं और अच्छे से बनाते हैं, क्योंकि ये ऐसा कंसेप्ट है, ये ऐसा चैप्टर है जो हमेशा अगर आप यहाँ पे ध्यान दोगे तो जब भी हम इंपॉर्टेंट चैप्टर की बात करते हैं उसमें प्री एंड पोस्ट चैप्टर हर एक टीचर आपको ये बात बताएगा कि इंपॉर्टेंट है, <coughs> हर एक आइटम में आता है। तो प्री एंड पोस्ट को तो हमने इंपॉर्टेंट मार्क किया ही था, आप पढ़ के गए होंगे, मैं मान के चलता हूँ। लॉस ऑफ स्टॉक इंपॉर्टेंट है, सिंपल कंसेप्ट आया था लॉस ऑफ स्टॉक से, ज़्यादा एडजस्टमेंट नहीं थी। एंड लॉस ऑफ स्टॉक पे हमने बात किया था कि इंश्योरेंस में आपको loss of profit, loss of stock दोनों पढ़ के जाने हैं, दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों में से पूछ सकता है। हालांकि लॉस ऑफ स्टॉक ज़्यादातर केसेज में पूछता है, यही बात मैंने आपको बताई थी, ठीक। साथ ही में हायर परचेज का इस बार मुझे लगा नहीं था कि हायर परचेज का सिर्फ आपको instalment and cash price and interest निकालने का क्वेश्चन आएगा, यानी कि सिर्फ वर्किंग नोट जितना क्वेश्चन बनाना होता है उतना बनाने को। मुझे लगा था कि एक बार एक डेडिकेटेड क्वेश्चन तो आना चाहिए जिसमें आपको जो लेजर है लेजर बनाने को बोले, साथ ही में रिपोजेशन का केस भी दे, बट कोई नहीं, सिंपल क्वेश्चन था हायर परचेज का, डिबेंचर अकाउंटिंग का जर्नल था, ठीक। कैपिटल मेंटेनेंस पे क्वेश्चन था, ये मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, हालांकि मैंने क्वेश्चन मार्क करा रखा है आपको। अगर आप ध्यान से देखोगे तो कैपिटल मेंटेनेंस में हमने क्या देखा था, गोइंग कंसर्न का एक question, element of financial statement का एक क्वेश्चन एंड कैपिटल मेंटेनेंस का एक क्वेश्चन। मैंने बोला था एक एक क्वेश्चन तीनों का करके जाना इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन अगर आप कैपिटल मेंटेनेंस का क्वेश्चन करके गए होगे, कंसेप्ट पढ़ के गए, इजीली बनेगा। मुझे ज़्यादातर चांसेस लग रहा था कि गोइंग कंसर्न से पूछने के चांसेस है, बट कोई नहीं। ये जो फ्रेमवर्क है और इसमें मैंने बोला था तीन क्वेश्चन जो मैं मार्क कर रहा हूँ, यही बार बार रिपीट होकर पूछते रहते हैं, ठीक है। आप बताओ आपका एग्जामिनेशन कैसे गया, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। अगला जो पेपर है लॉ, उस पर ध्यान दो, उसको पढ़ाई करो। साथ ही में जितना जल्दी हो पाए आपकी एग्जामिनेशन खत्म होने से पहले पहले या एग्जामिनेशन खत्म होते ही मैं इसका डिटेल सॉल्यूशन वीडियो लेके आऊँगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो फटाफट से, ठीक। मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में।